Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। कंप्यूटर के इम्पोर्टेंट फैक्ट्स में हम आज बात करेंगे input और output devices के बारे में। आपको यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। आपको सेलेक्ट करना होता है कौन सी input डिवाइस है, कौन सी output डिवाइस है। तो चलिए आज हम देखते हैं input और output डिवाइस क्या होते हैं और कौन-कौन से हैं। देखिए आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, आपको एक चार्ट के थ्रू दिखा दिया गया है कि input डिवाइस के बारे में। तो देखिए जो हमारी input डिवाइस होती है, input के नाम से ही क्लियर है कि जिससे आप कोई चीज़ देने का काम करते हो वो आपकी input होती है, और आउटपुट क्या होती है, जो आपको रिज़ल्ट मिलता है। जैसे नॉर्मली आप लोग जानते होंगे जैसे कीबोर्ड है तो ये सबको पता है कीबोर्ड पे आप टाइप करते हो कोई चीज़, जब आप करते हो तो आपको रिज़ल्ट किस में देखने को मिलता है, वो चीज़ टाइप किया हुआ चीज़ तो आपको मॉनिटर पे मिलता है। ठीक है, मॉनिटर पे आपको यहाँ पे जैसे आपका ये कीबोर्ड है, आप यहाँ पे कुछ भी टाइप करते हो यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिलता है। तो ये हमारा input होगा जिससे आप जिस सोर्स से आप कुछ दे रहे हो, इंटर कर रहे हो, और जिस पे आपका रिजल्ट मिलता है वो output डिवाइस होती है। ये तो बात हुई input और output डिवाइस की। ठीक है, अब हम पहला देखेंगे कि जो input डिवाइस है वो किस टाइप की है। तो देख सकते हैं आप input डिवाइस जो हमारी पहला दिया है ह्यूमन डेटा एंट्री डिवाइस और एक दिया है source data entry device. Means human data keyboard है तो वो तो किसी ह्यूमन कोई पर्सन ही उसको चलाएगा। ठीक है, इसी वजह से यहाँ पे ह्यूमन कैटेगरी में डिवाइड किया है और इसमें डिवाइड किया है सोर्स। ठीक है, तो पहला आप देखेंगे कि कीबोर्ड लिखा हुआ है, तो कीबोर्ड एक आपका input डिवाइस है। Pointing and draw device, pointing और ड्रॉ डिवाइस का क्या मतलब होता है, माउस भी आपकी पॉइंटिंग डिवाइस होती है, ट्रैक बॉल भी होता है। ये देखिए लिखा हुआ है पॉइंटिंग डिवाइस जो है उसमें क्या क्या कैटेगरी है, माउस है, ट्रैक बॉल है, जॉयस्टिक है। तो माउस तो आपने देखा ही होगा, जॉयस्टिक हो गया, ट्रैक बॉल, ये सब वीडियो गेम्स खेलने के लिए जो आते हैं उसमें लगे होते हैं। ठीक है, आपका है पिक डिवाइस, इसमें लाइट पेन है और टच स्क्रीन है। लाइट पेन पता ही होगा, प्रोजेक्टर पे जो आप मार्क करने के लिए टीचिंग के लिए यूज़ करते हैं वो आपकी लाइट पेन होती है, और टच स्क्रीन तो आप सब यूज़ कर ही रहे हो। तो आपका ये हो गया। ये याद रखिएगा एग्ज़ाम में आपको डायरेक्टली पूछा जाता है, दे देगा, और ख़ासतौर से बैंकिंग के एग्ज़ाम में नाम दे देंगे, आपको बताना होता है कौन सी input डिवाइस है और आउटपुट। तो आज के इस क्लास में सिर्फ हम ये देख रहे हैं कि डिवाइसेस कौन-कौन सी हैं input की और आउटपुट की। ठीक है, तो आपने देखा यहाँ पे आपका क्या हुआ, पहला कीबोर्ड है, दूसरा है पॉइंटिंग डिवाइस, जो पॉइंटिंग डिवाइस या ड्रॉ डिवाइस कह सकते हैं, इसमें तीन है आपके, माउस है, ट्रैक बॉल है, जॉयस्टिक है। अगला आपका है पिक डिवाइस, इसमें आपका लाइट पेन और टच स्क्रीन है। इतने आपके हो गए पूरे ह्यूमन डेटा एंट्री डिवाइसेस। अब हम इधर देखते हैं सोर्स डेटा एंट्री डिवाइसेस में क्या क्या चीज़ें हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, पहला है आपका ऑडियो input डिवाइस, अगला है वीडियो input डिवाइस और तीसरा है आपका ऑप्टिकल input डिवाइस। तो अब देखते हैं कि ऑडियो input डिवाइस जो है इसमें क्या है। पहला आपका स्पीच रिकॉग्निशन, अगला है साउंड कार्ड, अगला है माइक्रोफोन। माइक्रोफोन तो पता ही है आप लोग को, साउंड कार्ड भी पता है। और ये जो वीडियो input डिवाइस है इसमें क्या है, वीडियो कैमरा है आपका और डिजिटल कैमरा आएगा। ऑप्टिकल input डिवाइस में आपका कौन कौन से आएंगे, देखिए पहला स्कैनर है, ठीक है, जिससे आप किसी भी टेक्स्ट पिक्चर या किसी भी पेज को कॉपी स्कैन करते हैं, वही आपका scanner. O C R, O C R का मतलब क्या होता है, ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर। नेक्स्ट है हमारा एम आई सी आर, इसको कहते हैं magnetic ink character reader. O M R का मतलब हो, क्या हो गया, ऑप्टिकल मार्क रीडर, ठीक है। अगला हमारा है बार कोड रीडर और चौथा हमारा है इसमें नेक्स्ट है हमारा पंच कार्ड। तो आप देख पा रहे हैं कि आपके पंच कार्ड रीडर है, बार कोड रीडर है। तो ये रहे आपके कंप्लीट input डिवाइसेस। एक बार जल्दी से रिवीजन कर लेते हैं कि डिवाइसेस कौन-कौन सी हैं। सिर्फ आपकी ह्यूमन और इसको नहीं रहने देते हैं, ये देखते हैं कि सिर्फ डिवाइस के नाम। पहला keyboard, mouse, track ball, joystick, light pen, touch screen, speech recognition, sound card, microphone, video camera, digital camera, scanner, O C R, optical character reader, M I C R, magnetic ink character reader, O M R, optical mark reader, bar code reader और पंच कार्ड रीडर। इतने आपके हो गए टोटल input devices, ठीक है। तो मैक्सिमम आपको क्वेश्चन यहीं से देखने को मिलेंगे अगर डिवाइसेस से पूछे जाते हैं तो। अगला देखते हैं हम लोग output डिवाइस के लिए। देखिए आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे यहाँ पे output डिवाइसेस के बारे में दिया। पहला दिया हार्ड कॉपी आउटपुट, ये सॉफ्ट कॉपी है। आप लोग जो प्रिंट आउट लेते हैं किसी चीज़ का पेज मतलब पकड़ते हैं हाथ में, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर भी आपको आगे बताया जाएगा। हार्ड का मतलब है जिसको आप टच कर पा रहे हो, ठीक है। तो ये हार्ड कॉपी आउटपुट और सॉफ्ट कॉपी आउटपुट है। अभी आपने इसके पहले जो input में पढ़ा था वो ह्यूमन से था कि आप जो यूज़ करोगे और डायरेक्टली कौन सा हम लोग डिवाइस में लगा के यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो आपका जैसे वहाँ पे माइक्रोफोन था, ये सब था, उसमें आपको कुछ नहीं करना है, उसमें डायरेक्टली आपका input होता है, बोलते हैं आप, माइक माइक्रोफोन जिसमें आप बोल रहे हो वो आपका माइक्रोफोन था वहाँ पे। और यहाँ पे देखेंगे हार्ड कॉपी की बात है, सॉफ्ट कॉपी। हार्ड में क्या क्या है, देखिए प्रिंटर है और प्लॉटर है। और जो नीचे इसके दिया है प्रिंटर के टाइप दे दिए हैं कि इम्पैक्ट प्रिंटर प्रिंटर और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। प्रिंटर की आपको अलग से एक वीडियो प्रोवाइड की जाएगी, उसमें काफ़ी डिटेल से बताया जाएगा प्रिंटर के बारे में। फिलहाल आपको यहाँ देखना है कि डिवाइसेस कौन सी है, प्रिंटर है और प्लॉटर। देखिए प्रिंटर और प्लॉटर, ये भी प्लॉटर भी एक तरह का प्रिंटर होता है, लेकिन जो प्लॉटर की ग्राफिक्स क्वालिटीज़ होती है उससे बेहतर होती है और उससे बड़े साइज़ की इसमें ग्राफिक्स आप प्रिंट कर सकते हो। तो देखिए जो प्रिंटर इसमें दो टाइप बताए गए हैं, इम्पैक्ट प्रिंटर और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर, ठीक है। और जो प्लॉटर है उसमें बताया गया है ड्रम प्रिंटर और फ्लैट बेड। तो ये याद रखिएगा कि इसमें जो प्रिंट इम्पैक्ट प्रिंटर है इसमें दो हैं, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर और डेजी व्हील प्रिंटर। ये इम्पैक्ट प्रिंटर के प्रकार भी हैं और ये नाम भी आपको दिया जा सकता है कि बताइए output device है या नहीं है। और इसमें नॉन इम्पैक्ट में इंकजेट और लेज़र। नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर और इम्पैक्ट प्रिंटर में डिफरेंस सिर्फ साउंड का होता है ज़्यादातर। जो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर है इसमें नो साउंड होता है, कोई साउंड नहीं होता है इसमें, नो साउंड। नो साउंड का मतलब ये है कि जब आप प्रिंटर प्रिंट करोगे तो कोई साउंड नहीं होगी, आवाज़ नहीं होगी। डॉट मैट्रिक्स के देखिए नाम से ही यहाँ पे लग रहा होगा या डॉट डॉट सा प्रिंट होगा, जैसे आप बैंक में चेक या कहीं देखते होंगे डॉटेड रहते हैं, ये वो आपके रहते हैं। मैक्सिमम ज़्यादा यूज़ हमारे इंकजेट लेज़र प्रिंटर, ये दोनों ज़्यादा यूज़ होते हैं। तो ये रहे प्रिंटर। आगे देखते हैं यहाँ पे जो दिया हुआ है आपका सॉफ्ट कॉपी आउटपुट में क्या क्या चीज़ है। तो आप देख पा रहे हैं कि पहले यहाँ दिया है ऑडियो आउटपुट और वीडियो आउटपुट। ऑडियो में क्या है, हमारा हेडफोन है, यूज़ करते हैं आप स्पीकर। हमने भी बताया था कि आउटपुट का मतलब होता है किसी भी तरह का आपको रिजल्ट मिले, वो आपके दिए हुए input का रिजल्ट मिले। तो स्पीकर से क्या होता है, कोई सॉन्ग प्ले करते हो तो जो प्ले कर रहे हो तो input है, किसी चीज़ से आप प्ले कर रहे हो, लेकिन ये स्पीकर आपको क्या करता है, साउंड सुनाता है। तो आपका स्पीकर हो गया, हेडफोन हो गया, ठीक है। अब वीडियो आउटपुट में हमारा है मॉनिटर है, विजुअल डिस्प्ले थर्मल है और स्क्रीन इमेज प्रोजेक्टर है। और जो मॉनिटर है उसमें दिया है मोनोक्रोम और दिया है आपको कलर। इसमें देखिए लिखा है C R T, cathode ray tube इसका फुल फॉर्म होता है। एल सी डी दिया है, एल सी डी को क्या कहते हैं, liquid crystal display. L E D है आपका लाइट इमिटिंग डायोड। ये होते हैं आपके टोटल output devices. तो इसको ध्यान रखेंगे। चलिए एक बार जल्दी से देख लेते हैं कौन-कौन से आपके output devices हुए। पहला याद रखेंगे प्रिंटर, प्लॉटर। प्लॉटर के दो हैं, ड्रम और फ्लैट बेड। और इम्पैक्ट, नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर के टाइप हैं, जिसमें से dot matrix printer, daisy wheel printer, inkjet printer और लेज़र प्रिंटर। इधर ऑडियो आउटपुट में बात करेंगे तो headphone, speaker, monitor, visual display, thermal और स्क्रीन इमेज प्रोजेक्टर। और देखेंगे नीचे आपके हैं इसमें जो दिए गए थे मॉनिटर के टाइप में मोनोक्रोम और ये है कलर। कलर में कौन से हैं, C R T. C R T का मतलब मैंने बताया cathode ray tube, L C D, light liquid crystal display और एल ई डी का मतलब होता है लाइट इमिटिंग डायोड। तो आपको इन सबसे फुल फॉर्म भी आते हैं एग्जाम में, फुल फॉर्म की आपको एक वीडियो प्रोवाइड की जाएगी। तो आज की वीडियो में कंप्यूटर के फैक्ट्स में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नए फैक्ट के साथ हम फिर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।